दोस्तों आप देखने वाले हैं कि रैचन हाउस में पार्टी होने वाली है इसके लिए पूरा परिवार मगवान जी का आशिरवाद लेता है और यहाँ पर सत्यवती जी हरी प्रिया भी सत्यवती का सपोर्ट करेगी और कहेगी कि विधी की वज़े से उसने गलत रास्ते को चोड़ा है वो दूसरों के बहकावे में आकर अपने ही परिवार के खिलाफ हो गई थी लेकिन विधी ने उसे सही रास्ता दिखाया है यहाँ पर हरी प्रसाज मिला अपनी माता की मूर्ती लेकर आएंगे जिसे वो लोग अपने मंदिर में स्थापित कर लेंगे पार्टी लेकिन पार्टी का माहल देखते हुए जह यहाँ पर मुस्कुरानी रगेगा और वो देव से कहेगा कि उसने कभी भी सोचा नहीं था कि विधी के बॉस को भी पार्टी में बुलाया जाएगा लिकिन देव उसे कहेगा कि हमने आपको विधी का बॉस होने के नाते यहाँ पर नहीं बुलाया है बलकि हमने राउजी भाई की वज़े से आपको बुलाया है उनके हम पर बहुत ही जादा एहसान है वो बहुत ही अच्छे इंसान थे और उनकी हमारे दिल में बहुत जादा इज़त है जैको वहां पर देखकर ना तो सत्यवती को बिल्कुल भी अच्छ कोशिक के एंट्री मुशिक के पूल बान देगा क्योंकि जो कुछ भी उसने हासिल किय क्छ कुछ के वजजह सही हासिल हो पाया है और यहां सतिवती को बहुत जादा तारीफ करेंगे लेकिं कोशिक का कहना होगा कि वे इतनी जादा तारीफ के लाये नहीं है उसने तो बस दोस्ती का फर्द अदा किया है। देव वह पर उपस्ते सभी महमानों का तहीं दिल से शुकरिया आधा करेगा क्योंकि सभीने किसी तरीके से उस मुश्किल हालात में उनका साथ दिया ve ne सब इसाधां की सब्दाधा है। उस सभीकोzhis khrutih is the love of muskil वक्त में हमारी रक्षा करती है और उन लोगों ने भी ऐसे ही मुश्किल वक्त में उनकी रक्षा की है। कि उनकी बहों के कैबिन बहुत ही शांदार होने चाहिए तो यहाँ पर अभी मन्यू कहेगा कि आप टेंशन मत लीजे उनके कैबिन हमारे कैबिन से भी बड़े होंगे। सत्यवती को अपनी बहों के बारे में बात करते हुए सुनेगा तो उसके हाथ में रखा हुआ वाइन का ग्लास वो तोड़ देगा। सबी लोग काफी जादा शौक्ड हो जाएंगे तो जैस अपके सामने खुद को इंट्रिड्यूस करेगा और वो बताएगा कि यहाँ पर उस शक्स की तारीफ तो की ही नहीं गई जो कि वास्ता में तारीफ को डिजर्फ करता है और वो विदी की काफी जादा तारीफ करेग किसी भी इंसान को यह बिल्कुल भी अच्छा नहीं लगेगा जैस बात पर काफी जादा इत्रारा होगा कि विदी रायचन परिवार की बहू होने के बाप जूद भी जै की कमपनी में काम कर रही है सत्यवती भी यहाँ पर जै को जवाब देंगी और वो उससे कहेंगी कि विदी को कार चलाना भले ही तुमने सिखाया हो लेकिन वो गाड़ी तो रायचन परिवार की ही चलाएगी इस बाद से जै को काफी जादा गुस्ता आ जाएगा और वो गुस्ते में वहाँ से चला जाएगा विदी एक लेटर टाइप कर रही होगी और देव के आते ही उसे कि विदी उसे किसमत से मेली है और वो इतनी असानी से विदी को खुच से दूर जाने नहीं देगा तो दोस्तों क्वेक रिवीव में इतना ही वीडियो अच्छा लगा तो एक लाइक जरूर दें थेंक्स पूर वोचिंग